Chanakya IAS academy में आपका स्वागत है। हाल ही में चुनाव आयोग ने aam aadmi party को एक राष्ट्रीय पार्टी के रूप में मान्यता दे दी, जबकि ऑल इंडिया Trinamool कांग्रेस और ncp और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के राष्ट्रीय पार्टी के दर्जे को समाप्त कर दिया गया। aam aadmi party को राष्ट्रीय पार्टी का यह status symbols reservation and allotment order 1968 के अनुसार जरूरी वोट शेयर पर मिला है। वहीं Election Commission ने यह बात भी कही है कि ncp और Trinamool congress को हाल ही में संपन्न हुए विधानसभा चुनाव में उनके प्रदर्शन के आधार पर नागालैंड और मेघालय में राज्य दलों के रूप में मान्यता दी जाएगी, जबकि आयोग ने उत्तर प्रदेश में आरएलडी, आंध्र प्रदेश में बीआरएस, मणिपुर में पीडीए, पुदुचेरी में पीएमके, पश्चिम बंगाल में आरसीपी और मिजोरम में एमपीसी को दी गई राज्य पार्टी का दर्जा रद्द कर दिया। अब हम अगर वर्तमान में राष्ट्रीय पार्टी की बात करें तो कौन-कौन से ऐसे दल हैं जिन्हें राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त है, तो उसके अंतर्गत भाजपा या bjp, Congress, CPIM, Bahujan Samaj party, national people's party और आप। अब यही राष्ट्रीय दल हैं। अगर aam aadmi party के इस स्टेटस को प्राप्त करने के हम आधार को देखते हैं तो aam aadmi party ने दिल्ली विधानसभा चुनाव और पंजाब के चुनाव में बहुमत हासिल किया। ना ही केवल बहुमत हासिल किया बल्कि इन्होंने तीन चौथाई से ज्यादा सीटें प्राप्त की। उसके अलावा पिछले साल के अगर गोवा विधानसभा की बात हम करें तो aam aadmi party को वहां पर 6.77% वोट मिले थे। इसका मतलब था कि 2022 के अंत में जो चुनाव होने वाले थे गुजरात और हिमाचल में, उससे पहले ही पार्टी ने तीन राज्यों में एक राज्य पार्टी के रूप में मान्यता प्राप्त कर ली। इसके बाद चौथे राज्य में मान्यता प्राप्त करने के लिए हिमाचल या गुजरात में विधानसभा चुनाव में aam aadmi party को कितने प्रतिशत वोट की आवश्यकता थी? आवश्यकता थी 6% वोट की, जो aam aadmi party ने इस लक्ष्य को प्राप्त कर लिया। वहीं अगर हम बात करते हैं कि national party क्या होती है, तो अगर हम इसे एक लेमैन के हिसाब से देखें तो national party का अर्थ यहां पर यह होता है कि एक राष्ट्रीय पार्टी वह होती है जिसकी उपस्थिति राष्ट्रीय स्तर पर होती है, जबकि एक क्षेत्रीय पार्टी का प्रेजेंस केवल एक विशेष राज्यों तक ही मौजूद होता है। मतलब है कि वह कुछ राज्यों तक ही अपनी उपस्थिति को बनाए रखता है। राष्ट्रीय दल आमतौर पर अगर हम बात करते हैं तो जैसे कांग्रेस और bjp हैं, हालांकि कुछ छोटे दलों को भी राष्ट्रीय दलों के रूप में मान्यता प्राप्त है।
जबकि कुछ दल ऐसे हैं जो अपने राज्यों में काफी प्रमुख हैं। जैसे अगर हम बात करें तो तमिलनाडु में हम डीएमके को ले सकते हैं, ओडिशा में बीजेडी को ले सकते हैं, आंध्र प्रदेश में वाईएसआरसीपी को ले सकते हैं, बिहार में आरजेडी को ले सकते हैं। और राष्ट्रीय मामलों में भी इनकी काफी प्रमुख भूमिका रहती है, लेकिन उसके बावजूद भी ये क्षेत्रीय दल बने हुए हैं। वहीं अब सवाल ये उठता है कि national party बनने के लिए आखिर क्या क्राइटेरिया है। तो Election Commission ने किसी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी के रूप में मान्यता देने के लिए कुछ तकनीकी मानदंड निर्धारित किए हैं। इन निर्धारित शर्तों की पूर्ति के आधार पर एक पार्टी समय-समय पर राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त कर सकती है या खो सकती है। तो चुनाव आयोग के अनुसार एक दल राष्ट्रीय दल माना जाएगा यदि पहली शर्त यहां पर यह है कि अगर उसके उम्मीदवारों को पिछले लोकसभा या विधानसभा चुनाव में किन्हीं चार या अधिक राज्यों में कुल वैध वोटों का कम से कम छह प्रतिशत वोट मिले और पिछले लोकसभा चुनाव में उसके कम से कम चार सांसद हों। दूसरे अगर हम बिंदु की बात करें तो उसने कम से कम तीन राज्यों से लोकसभा की कुल सीटों में से कम से कम दो प्रतिशत सीटें जीती हो। और तीसरे और अंतिम बिंदु की अगर हम बात करें तो यह चार या अधिक राज्यों में मान्यता प्राप्त हो। वहीं एक राज्य पार्टी के रूप में मान्यता प्राप्त करने के लिए जो शर्त या जो कंडीशन है उसके अनुसार अगर हम देखें तो हम यहां पर यह देखते हैं कि पिछले विधानसभा चुनाव में पिछले विधानसभा चुनाव में कम से कम छह प्रतिशत वोट शेयर और कम से कम दो विधायक हों। दूसरा पॉइंट कि उस राज्य से पिछले लोकसभा चुनाव में छह प्रतिशत वोट शेयर हो और उस राज्य से कम से कम एक सांसद या एक एमपी हो। तीसरे बिंदु की अगर हम बात करें, तीसरे पॉइंट की बात करें तो पिछले विधानसभा चुनाव में कुल सीटों का कम से कम तीन प्रतिशत या तीन सीटें जो भी अधिक हो। फिर चौथे बिंदु की बात करें कि प्रत्येक 25 सदस्यों में से कम से कम एक सांसद या लोकसभा में राज्यों को आवंटित कोई भी अंश या प्रतिशत। और पांचवा कि राज्य से पिछले विधानसभा चुनाव या लोकसभा चुनाव में कुल वैध वोटों का कम से कम आठ प्रतिशत होना चाहिए। और इसमें से वह किसी भी जो यहां पर पॉइंट्स हैं उसको फुलफिल करना अनिवार्य है। अब सवाल यहां पर है कि अगर कोई भी दल जो राज्य प्राप्त दल है या कोई भी दल जो राष्ट्रीय प्राप्त दल है तो फिर उनको किस प्रकार की सुविधाएं प्राप्त होती है। सबसे पहली बात तो यहां पर यह है कि एक राष्ट्रीय या एक राज्य पार्टी के रूप में मान्यता यह सुनिश्चित करती है कि उस पार्टी के चुनाव चिन्ह का उपयोग पूरे भारत के चुनाव में किसी अन्य राजनीतिक दल के द्वारा नहीं किया जा सकता है। मतलब इस तरह के जो चुनाव चिन्ह होते हैं उसका उपयोग करने की मनाही होती है। दूसरे बिंदु को अगर हम देखें तो उसके अनुसार मान्यता प्राप्त राज्य या जो राष्ट्रीय पार्टी होती है उनको नामांकन दाखिल करने के, जब वो नॉमिनेशन करने के लिए जाते हैं तो नामांकन दाखिल करने के लिए केवल एक प्रस्तावक या एक प्रपोजर की आवश्यकता होती है। वहीं अगर हम तीसरे अगर हम सुविधा की बात करें, लाभ की बात करें, तो उसके अनुसार जो मान्यता प्राप्त राज्य या जो राष्ट्रीय दल होते हैं उन मान्यता प्राप्त राज्य और राष्ट्रीय दलों को चुनाव आयोग द्वारा मतदाता सूची के दो सेट उन्हें फ्री में दिए जाते हैं। इसके अलावा राष्ट्रीय राज्य पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ने वाले जो कैंडिडेट्स होते हैं उन कैंडिडेट्स को भी आम चुनाव के दौरान मतदाता सूची में एक प्रति, मतलब एक जो उनको कॉपी मिलती है वह फ्री मिलती है, वह निःशुल्क मिलता है। साथ ही साथ जो और जो अन्य लाभ की प्राप्ति होती है उसके अनुसार अगर हम देखें तो राष्ट्रीय दलों को अपना पार्टी कार्यालय, मतलब ये अपने ऑफिस को स्थापित करने के लिए सरकार से उनको भूमि या उनको भवन की प्राप्ति होती है। उसके साथ ही साथ हर एक दल के अपने कुछ ऐसे सदस्य होते हैं जिनकी जनता के बीच अच्छी खासी पहुंच होती है। तो फिर राष्ट्रीय दलों को चुनाव के दौरान 40 स्टारक प्रचारक रखने हो रखने होते हैं, मतलब वो रख सकते हैं, जबकि अन्य को कितने रखने होते हैं, उनके 20 ही स्टार प्रचारक होते हैं। और स्टार प्रचारकों की अगर हम बात करें तो स्टार प्रचारकों के आने जाने और अन्य खर्चों पर होने वाला खर्च पार्टी प्रत्याशी के चुनावी खर्च में शामिल नहीं होता है। साथ ही साथ अगर हम आगे बात करें तो राष्ट्रीय दलों को लोगों को संबोधित करने या एड्रेस करने और लोगों तक अपने मैसेज को या अपने संदेश को पहुंचाने के लिए राष्ट्रीय और राज्य टेलीविजन और रेडियो पर उनको टाइम का स्लॉट मिलता है, जो किसी भी अन्य जो गैर मान्यता प्राप्त दल हैं उससे ज्यादा होता है। तो इस प्रकार इस वीडियो में हमने यह देखा कि aam aadmi party को राष्ट्रीय दर्जा प्राप्त हुआ है। aam aadmi party को राष्ट्रीय दर्जा क्यों प्राप्त हुआ है उसके हमने आधार देखे। इसके अलावा हमने यह भी देखा कि अगर किसी दल को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिलता है तो वह किन शर्तों को पूरा करता है। साथ ही साथ अगर किसी दल को राज्य दर्जा प्राप्त अगर वो पार्टी बनती है तो फिर उसके लिए वह किन किन शर्तों को पूरा करता है। इसके साथ ही इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.